हेलो my lovely bakers तो फ्रेंड्स मैं आज लेकर आया हूँ बहुत ही स्पेशल cake डिज़ाइन मतलब आ, एक स्पेशल एक सेलिब्रेशन के लिए ये cake डिज़ाइन है बहुत ही अनकॉमन डिज़ाइन होने वाला। क्या स्पेशल है? मतलब Facebook two hundred K followers celebration करना cake है। मतलब Facebook Logo Theme Cake बनाने वाली हूँ। तो बहुत ही प्रीटी एंड यूनिक डिज़ाइन है मतलब Facebook Theme Cake है, लोगो थीम केक। तो इसलिए मैंने बेस को बनाया सिक्स इंच मोल्ड में, जो हाई हाइट वाला सी केक टिन आती है ना, वही टिन में मैंने बनाया। अभी बेस को मैंने फोर लेयर में काट लिया। बहुत ही स्पेशल डिज़ाइन होने वाला है और इस डिज़ाइन बनाना फ्रेंड्स जितना यूनिक देखते हैं ना, उतना इजी है डेकोरेशन करना। आज का जो cake फ्ले cake का फ्लेवर है फ्लेवर है पाइनएप्पल फ्लेवर तो इसलिए पहले मैंने क्रीम में डाल दिया जो मलाश का पाइनएप्पल क्रश है, क्रीम के साथ भी मिला लिया। अभी देखिए मैंने बेस को नॉर्मल वाटर से पहले सोक कर लूँगी और क्रीम से कवर कर लूँगी और बीच बीच मैंने डाल दूँगी जो मलाश का पाइनएप्पल क्रश है वही। तो सेम प्रोसेस करके मैंने फोर लेयर को पहले क्राम कोट कर लूँगी। आप भी देखते रहिए, लास्ट तक देख देखना फ्रेंड्स। आज का जो cake का डिज़ाइन है मेरे लिए बहुत ही स्पेशल डिज़ाइन है और बहुत ही स्पेशल cake है। 200 के Facebook flower celebration cake बनाना है आज। आ, मतलब Facebook Logo Theme Cake है फ्रेंड्स, बहुत ही यूनिक डिज़ाइन होने वाला है। तो आप भी लास्ट तक देखिए ताकि आपको भी पूरा जो cake का डिज़ाइन है वो देखने मिले और ज़रूर नया कुछ सीखने मिले। तो इसलिए पूरा वीडियो को देखिए फ्रेंड्स। चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब पर जो बेल आइकन है उसको ज़रूर दबाइए ताकि इस तरीके आने वाला हर नए वीडियो सबसे पहले आपको देखने मिले। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि बहुत सारा लोगों तक पहुँचे। आपका हेल्प का बहुत ही ज़रूरत हुआ है मुझे फ्रेंड्स, आपकी हेल्प की वजह से मैं बहुत आगे तक बढ़ पाऊँगी, तो इसलिए प्लीज़ प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स देखिए ऊपर वाला जो टॉप पोर्शन का लेयर है उसको मैंने नॉर्मल वाटर से सोक कर लिया, क्योंकि मैं हमेशा बेस को नॉर्मल वाटर से सोक करती हूँ। और जब चॉकलेट है, चॉकलेट केक को मैं शुगर सिरप से सोक करती हूँ, क्योंकि चॉकलेट केक थोड़ी सी कारबा होता है, जो कोको पाउडर है उसकी टेस्ट थोड़ी सी अलग होता है, तो इसलिए मैंने चॉकलेट केक बेस को शुगर सिरप से सोक करती हूँ। नहीं तो पानी की शुगर सिरप के साथ थोड़ी सी चॉकलेट गनाश मिला के भी सोक करती हूँ। आपका मर्जी है, आप बनाते बनाते सारा आइडिया आ ही जाता है, तो आप जो भी करें अच्छा ही करें। तो देखिए मैंने यहाँ क्रीम के साथ मिला लिया आइस स्काई ब्लू कलर, क्योंकि फेसबुक का जो लोगो है ना वो स्काई ब्लू कलर है, मतलब ब्लू कलर है, तो इसलिए मैंने सेम ब्लू कलर बनाऊंगी। तो प्लेट नाइफ से मैंने पूरा cake में क्रीम लगा लिया, पहले बीच में लगा लिया, अभी दे दिया टॉप पोर्शन में, क्योंकि मैं हमेशा पहले से cake का बीच फिनिशिंग करती हूँ मतलब बाद में टॉप पोर्शन करती हूँ, क्योंकि हम जहाँ से सीखा है, हमारा जो गुरु है और है, हमारा जो टीचर है वो है विद्या मैम। विद्या मैम से मैंने, विद्या मैम ने जिस तरीका सिखाया था, मैं वही प्रोसेस आज तक यूज़ कर रही हूँ, वही मुझे बहुत ही अच्छा एंड इजी लगता है, तो इसलिए मैं यही इस तरीका करके हमेशा काम करती हूँ। आपका हिसाब से आपका जो इजी लगे आप वही को यूज़ कीजिए, फॉलो कीजिए, ताकि आपका फटाफट काम हो जाए। तो मेरी मेरे हिसाब से मैं करती हूँ। तो देखिए मैं हमेशा जो कौन वाला क्रेपर यूज़ करती हूँ उससे यूज़ करके cake का जो एक्स्ट्रा क्रीम है सारा cake में बराबर कर दिया। कहाँ भी थोड़ी सी ज़्यादा कहाँ भी कम वो नहीं होते, सारा cake में क्रीम बराबर हो जाती है। तो यही है कॉर्न क्रेपर का फ़ायदा। आप बिगिनर्स हो तो ज़रूर यूज़ कीजिए। बाद में जो हाइड वाला क्रेपर है पतला वाला, वही मैं घुमा के पूरा cake का फिनिशिंग कर लिया। देख लिया ना, ये आपको पता चल नहीं पता चल जाएगा ये क्रीम cake यानी कि फॉन्डेंट cake. ये बिल्कुल क्रीम के क्रीम cake है, मैं क्रीम से कवर किया है। तो देखिए मैंने कि कुछ फॉन्डेंट टॉपर बना के रखा था, जो Facebook Logo है वो मैं बना के ड्राई होने दिया, ड्राई होने के लिए छोड़ दिया था। और देखिए मैंने 200 के भी लिखा था फॉन्डेंट कटर से, जो अल्फ़ाबेट फॉन्डेंट कटर होता है वही से। आ, अभी देखिए मतलब cake ज़्यादा बड़ा नहीं है, मतलब ये ज़्यादा फ्लैट वाला नहीं है, हाइट वाला, तो इसलिए बीच में इतना जगह नहीं है। तो मैं सोच समझ के जहाँ भी जो जितना भी लिखना है सारा अच्छी तरीके से लिख दूँगी। और यहाँ मैंने नीचे फ्लावर्स लिख दिया, जो एलिजिबल मार्कर आती है ना वही मार्कर से लिख दिया 200 के फ्लावर्स। और यह जो पेज का नाम है, फेसबुक पेज नेम है, उसका नेम भी लिख दूँगी। बहुत ही यूनिक है, लास्ट तक देखिए, अभी तक पूरा नहीं हुआ और बहुत ही सारा डेकोरेशन बाकी है, तो इसलिए लास्ट तक ज़रूर देखिए ताकि आपको भी पूरा cake का लुक देखने मिले। और देखिए इस तरीका करके मैंने मैंने सोचा था जो फॉन्डेंट अल्फ़ाबेट कटर है उससे लिख करके सारा जो लिखना है वही लिखूंगी, लेकिन cake का ऊपर इतना जगह नहीं है। और मेरे पास जो अल्फ़ाबेट फॉन्डेंट कटर है वो थोड़ी सी बड़ा साइज़ का है, छोटी साइज़ होती तो जगह हो जाती, लेकिन बड़ा साइज़ होने के लिए cake में इतना जगह नहीं है। तो देखिए मैंने यहाँ सारा लिख दिया, जो फ्रॉम आसाम पेज का नेम है वही नेम भी लिख दिया। आ, अभी नीचे लिखना है कंग्रेचुलेशन। मतलब एक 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 कैंडिडेट ने उसको मतलब उसको जो फॉलोअर है उसने उसी ने उसको आ, क्या देना गिफ्ट देना है मतलब सरप्राइज़ देना है तो इसलिए कंग्रेचुलेशन लिख दिया उसने। मुझे जितना जितना लिखने कहा है मैं सारा लिख दिया और थोड़ी सी बाकी है तो ही आपको लास्ट में देखने मिलेंगे। तो इसलिए अभी बने रहिए। तो देखिए cake में और थोड़ी सी काम बाकी है, मैंने थोड़ी सी उठा के फ़ैन के नीचे रखा क्योंकि सेमी फॉन्डेंट cake है, एसी भी नहीं है मेरे पास। तो देखिए अभी आपको पूरा cake का जो फाइनल लुक है वो देखने मिल रहे हैं। आपको कैसे लगा ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स। तो आज के लिए इतना ही है, फिर मिलेंगे और एक new डिज़ाइन न्यू वीडियो लेके। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.